नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel education with Dil Mohammad में। दोस्तों आज हम लोग फिजिकल Education में श्वसन तंत्र से 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे। तो दोस्तों आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को स्किप मत करिए और वीडियो को पूरा देखिए। और चैनल को यदि आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
दोस्तों
श्वसन तंत्र में गैसों का आदान प्रदान कहाँ होता है? और ऑप्शन में दिया है, ए ऑप्शन है कैपिलरी और बी है पल्मोनरी और सी है एल्वियोली और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों एल्वियोली में जो होता है श्वसन में गैसों का आदान प्रदान होता है, इसलिए इसका सी ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फेफड़ों की क्षमता को साधारणतः मापा जाता है। तो ए ऑप्शन है बैरोमीटर द्वारा और बी ऑप्शन है थर्मोमीटर द्वारा और सी है स्पायरोमीटर द्वारा और डी है एनीमोमीटर द्वारा। तो दोस्तों इसका फेफड़ों की जो क्षमता होती है उसका स्पायरोमीटर द्वारा मापा जाता है, इसलिए हमारा इसका भी सी ऑप्शन राइट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नाक, ग्रसनी, स्वरयंत्र, श्वसन नली, ब्रांकाई और फेफड़े ऐसे अंग हैं जो तंत्र से जुड़े हैं, यानी ये किस तंत्र से जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों इसमें ए ऑप्शन है श्वसन और बी है पाचन और सी है उत्सर्गी और डी ऑप्शन है अंतःस्रावी। तो इसका राइट आंसर है ये जो पार्ट है नाक, ग्रसनी, स्वरयंत्र और श्वास नली, ब्रंकाई, फेफड़े, ये सभी श्वसन तंत्र से जुड़े हुए हैं, इसलिए इसका ए ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। विश्राम परिस्थितियों में प्रत्येक सांस के साथ फेफड़ों से लगभग कितनी हवा अंदर और बाहर जाती है? ए ऑप्शन है 400 एम एल, बी है 500 एम एल और सी है 600 एम एल और डी ऑप्शन है 650 एम एल। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाता है 500 एम एल, यानी हमारा बी ऑप्शन राइट है 500 एम एल। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। फेफड़ों के वायु कोश किस ऊतक के बने होते हैं? ए ऑप्शन है पेशी ऊतक और बी है उपकला ऊतक और सी है तंत्रिका ऊतक और डी है संयोजी ऊतक। तो दोस्तों फेफड़ों में वायु कोश जो होता है उपकला ऊतक का बना होता है, इसलिए हमारा बी ऑप्शन इसका राइट उत्तर है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, एरोबिक व्यायाम मांसपेशियों को अधिक देता है। ए ऑप्शन है ऑक्सीजन, बी है लोचशीलता और सी है कैलोरी और डी ऑप्शन है जल। तो दोस्तों इसका जो होता है एरोबिक व्यायाम जो होता है मांसपेशियों को अधिक ऑक्सीजन देता है, इसलिए ए ऑप्शन हमारा इसका राइट उत्तर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अंग प्लूरा द्वारा ढका रहता है? यानी कौन सा अंग प्लूरा द्वारा ढका रहता है? तो ए ऑप्शन है हृदय और बी है गुर्दा और सी है उदर और डी ऑप्शन है फेफड़े। तो दोस्तों इसका डी ऑप्शन होता है फेफड़ा जो होता है प्लूरा द्वारा ढका रहता है, इसलिए हमारा डी ऑप्शन राइट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिक से अधिक श्वास बाहर निकालने के उपरांत फेफड़ों में बची हुई वायु की मात्रा को कहते हैं। ए ऑप्शन है टाई टाइडल वॉल्यूम और बी है एक्सीरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और सी ऑप्शन है एसी ड्यूअल वॉल्यूम और D option inspiratory reserve volume. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाता है residual volume, C option हमारा राइट उत्तर है इसका, residual volume, C option right है। उसके बाद नेक्स्ट है टाइडल वॉल्यूम होता है। ए ऑप्शन है एक बटा दस पूर्ण फुफ्फुस वॉल्यूम और बी है एक बटा पंद्रह पूर्ण फुफ्फुस वॉल्यूम और सी ऑप्शन है एक बटा पाँच पूर्ण फुफ्फुस वॉल्यूम और डी है एक बटा बीस पूर्ण फुफ्फुस वॉल्यूम। तो दोस्तों इसका राइट उत्तर हो जाता है पहला, पहला ऑप्शन इसका राइट है, एक बटा दस या एक वन ऑब्लिक टेन पढ़ सकते हैं इसको। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस प्रक्रिया को जिसमें पसलियों और डायाफ्राम का, उस प्रक्रिया को जिसमें पसलियों और डायाफ्राम की पेशियां सिकुड़ती हैं और डायाफ्राम चपटा होकर वक्ष गुहा का आयतन अधिक होता है कहते हैं। ए ऑप्शन है श्वसन और बी है निःश्वसन और सी है अंतःश्वसन और डी ऑप्शन है अपचयी क्रिया। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाता है अंतःश्वसन, यानी हमारा सी ऑप्शन राइट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, वी ओ टू मैक्स के मापन की इकाई क्या है?
तो ए ऑप्शन है मिली किलोग्राम मिनट और बी है लीटर किलोग्राम मिनट और सी ऑप्शन है मिली किलोग्राम घंटा और डी ऑप्शन है लीटर किलोग्राम घंटा। तो दोस्तों इसका ए ऑप्शन राइट है, मिली किलोग्राम मिनट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, व्यायाम के दौरान प्राणवायु आयतन कितना होता है? तो ए ऑप्शन है 500 मिली मिनट और बी है 1000 मिली मिनट और सी है 2000 मिली मिनट और डी ऑप्शन है 3000 मिली मिनट। तो दोस्तों इसका जो होता है राइट उत्तर 3000 मिली मिनट होता है व्यायाम के दौरान प्राणवायु आयतन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साधारण वायु में ऑक्सीजन का प्रतिशत होता है। जो साधारण वायु होती है उसमें ऑक्सीजन का प्रतिशत पूछ रहा है बीस प्रतिशत, इक्कीस प्रतिशत और जीरो पॉइंट जीरो टू प्रतिशत और zero point nine seven nine प्रतिशत। तो साथियों इक्कीस प्रतिशत होता है हमारा ये बी ऑप्शन राइट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, प्रकृति में नाइट्रोजन गैस की मात्रा कितना प्रतिशत होता है? अठहत्तर, छिहत्तर, पचहत्तर, चौहत्तर। तो दोस्तों इसका राइट उत्तर हो जाता है अठहत्तर प्रतिशत प्रकृति में नाइट्रोजन गैस की मात्रा। उसके बाद नेक्स्ट है, सत सहत की गई सांस में ऑक्सीजन का प्रतिशत होता है ग्यारह, इक्कीस और इकतीस और इकतालीस। तो दोस्तों इक्कीस होता है, बी ऑप्शन हमारा राइट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय की श्वसन क्षमता संबंधित होती है ताकत से, लचीलेपन से, सामान्य शारीरिक सहन शक्ति से, उपयुक्त सभी से। तो दोस्तों उपयुक्त सभी से होता है, डी ऑप्शन हमारा राइट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्राण आयु कौन सी है? ये कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन। तो प्राण आयु जो होती है ऑक्सीजन होती है, बी ऑप्शन हमारा राइट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, फेफड़े हिस्सा है तंत्रिका तंत्र के, पाचन तंत्र के, श्वसन तंत्र के, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये तो सभी को पता है, श्वसन तंत्र का हिस्सा है फेफड़ा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल के मैदान में एथलीट का हृदय के धड़कन की दर जानने के लिए किस उपकरण का प्रयोग होता है? स्पायरोमीटर, रेडियो टेलीमेट्री और स्फिंगोमैनोमीटर और इनमें से सभी। तो दोस्तों इसका राइट उत्तर हो जाता है, इसका राइट उत्तर होता है रेडियो टेलीमेट्री।
बी ऑप्शन राइट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फेफड़ों की कुल वायु क्षमता होती है दो से तीन लीटर, छः से आठ लीटर और साढ़े चार से पाँच लीटर और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका साढ़े चार से पाँच लीटर होती है, सी ऑप्शन राइट है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जिसका मैंने आप लोगों के समक्ष रिवीजन किया। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा और वीडियो पसंद आया और आपके लिए हेल्पफुल हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और कमेंट करें। और चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि नेक्स्ट जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। इसी के साथ साथियों जय हिंद, जय भारत।